हे गाइस देखो आज एक ऐसा दिन बन चुका है जो अदानी के बारे में आपको उल्टा नहीं बोलेगा। अब यहाँ पर लोग जो है ना अपॉर्चुनिटी को खोदना स्टार्ट करेंगे। खोदना का मतलब क्या है कि देखो ज़मीन पे बहुत सारी चीज़ें आसानी से मिल जाती है, लेकिन जो ज़मीन के अंदर होता है ना उसको खोद के देखना पड़ता है, बहुत मेहनत लगता है, पैसा भी लगता है, क्योंकि भाई मतलब बहुत ज़्यादा मतलब ये करना पड़ता है ना, टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करना पड़ता है। तो इस वजह से बहुत सारे जो इन्वेस्टर्स हैं वो लोग अब जो है अदानी के बहुत सारे स्टॉक्स में ना अपॉर्चुनिटी देखना स्टार्ट करेंगे, रिसर्च करना स्टार्ट करेंगे और इतने ध्यान से और इतने गौर से देखेंगे ताकि लंबे समय में उनको काफ़ी बड़ा रिटर्न देखने को मिले। देखो दुनिया में दो टाइप के लोग होते हैं, एक बोलने वाले ये गलत है गलत है, और दो उसी गलत में अच्छे ढूँढने वाले लोग होते हैं वहाँ पर। आज कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी नहीं बचा। मतलब बोलने के लिए बोला जाता ना कि भाई एक पॉइंट, वो आखिरी वो आखिरी एक नहीं एक ऐसा ऐसा बहाना मिल जाए जिससे मतलब कि मतलब क्या होता ना कि चर्चे में चर्चे में आ जाए करके। लेकिन आज कोई बहाना नहीं मिला बोलने के लिए। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो निफ्टी में टॉप गेनर में रहा है अदानी का स्टॉक, तो अदानी का स्टॉक टॉप गेनर में रहता है इनके पास अदानी का स्टॉक। देखिए मैं आपको बता दूं कि अब बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो बहुत नीचे आ चुके हैं। हिंडनबर्ग ने जो बोला था, चलो ठीक है, जो बोला था वो सही है, कोई इसका ऑथेंटिसिटी नहीं है, कोई मतलब प्रूफ नाम की कोई चीज़ नहीं है, सब हवे हवे में है, ठीक है। नहीं तो मैं आपको बता दूं सेबी ने तीन करोड़ के लिए, केवल तीन करोड़ के लिए सी एन बी सी के आवाज़ में कौन ट्वेंटी ट्वेंटी में आता था, चश्मा पहनकर, मुझे या, नाम याद नहीं आ रहा, उसको मतलब सेबी ने पकड़ लिया था। तीन करोड़ का फ्रॉड जो है सेबी ने पकड़ लिया था। यहाँ पर बीस लाख करोड़ का फ्रॉड अभी तक पकड़ा नहीं गया, लेकिन इसको फ्रॉड भी पूरी तरीके से नहीं बोला जा सकता क्योंकि एक तरीके से प्रूफ नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी अब चीज़ें वापस पटरी पे आ रही है। यहाँ पर मेरा कहने का मतलब था कि अदानी के लिए अब कोई भी एक बहाना नहीं है, मतलब अदानी के सारे स्टॉक्स अब भागना स्टार्ट कर दिए हैं। अदानी गैस को भी आप इंक्लूड कर सकते हो, मतलब अदानी के सारे स्टॉक्स अब जो है भागना स्टार्ट किया है। और अब जो रिपोर्ट छप रही है, अब जो रिपोर्ट छप रही है ना वो एक अलग लेवल में ही छप रहा है। अब जो रिपोर्ट छप रहा है ना वो हिंडनबर्ग के अगेंस्ट में छप रहा है। देखो मैं आपको पहले बता देता हूँ, अमेरिका की तरफ से बोला गया, जो हिंडनबर्ग ने बोला कि भाई अदानी के स्टॉक एटी परसेंट गिर सकते हैं, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, हम ये नहीं बोलेंगे कि उसने गलत बोला करके, ठीक है। अदानी ने बोला कि सब कुछ सही है करके। अब इनका स्टॉक जो है एटी परसेंट से ज़्यादा टूट भी चुका है, मतलब हिंडनबर्ग ने जो बोला अब उनकी बात खत्म हो गई ना, अब तो मतलब जो होना था वो हो गया। अब अदानी बोला कि भाई मेरे कंपनी में तो स्टार्टिंग से ही कोई प्रॉब्लम नहीं है करके, और ये भी हो चुका, दोनों हो गया ना यहाँ पर, दोनों की बात रख ली गई ना यहाँ पर। अब क्या रखना है, अब यहाँ पर मतलब जो है अच्छी चीज़ों को देखना है केवल। यहाँ पर देखें अदानी पोर्ट, बहुत सारे लोगों का मानना है कि ये स्टॉक जो यहाँ से मतलब डबल हो सकता है, तीन गुना भी हो सकता है। अब उसके साथ साथ अदानी विल्मर, तो ये देख रहे हो ये सारे स्टॉक दौड़ नहीं रहे हैं, सर्किट से चल रहे हैं। जिस तरीके से सर्किट से ये सारे स्टॉक गिरते हुए नजर आए थे, उसी तरीके से ये सारे स्टॉक सर्किट से भागते हुए भी नज़र आ रहे हैं आपके सामने। अदानी ट्रांसमिशन देख लीजिए, ये स्टॉक भी सर्किट में, सारे सर्किट में चलना स्टार्ट कर दिए हैं। पहले सर्किट से टूटना स्टार्ट किए थे, अब सर्किट से भागना स्टार्ट किया। यहाँ पर देख लीजिए अदानी पावर हो गया, अदानी ग्रीन, देख रहे हो एक भी ऐसा स्टॉक या तो पंद्रह बीस परसेंट भाग रहा है या तो फिर सर्किट से भाग रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अदानी टोटल गैस ये भी देखोगे तो धीरे धीरे लास्ट मोमेंट केवल आप चेक करो तो ये स्टॉक भी मतलब ऑलमोस्ट हम बोल सकते हैं कि सर्किट में चला ही गया है।
तो अदानी के सारे स्टॉक्स में आप देखोगे तो एक अलग ही रंग देखने को मिलेगा। अब जो बहुत सारे इन्वेस्टर है ना, वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। सेलिब्रेट क्यों कर रहे हैं? देखिए, दो कारण है सेलिब्रेट करने का। पहला कारण, ये वो लोग हैं जो लोग भूखे थे, खाना तक नहीं मिला था। खाना का मतलब वो खाना नहीं जो खाते हैं, मतलब स्टॉक मार्केट में अदानी का जो स्टॉक नहीं खरीदा था वो लोग बहुत पछता रहे थे। बहुत का मतलब बहुत ही ज़्यादा पछता रहे थे हिंडनबर्ग के रिपोर्ट के पहले से। पहले अगर हिंडनबर्ग के रिपोर्ट को मान लेते कि एक तरीके से सपोज मान लो कि ये आया ही नहीं करके, लोग बहुत पछता रहे थे। मैंने सब खरीदा लेकिन अदानी का स्टॉक नहीं खरीदा, मैंने सब कुछ खरीदा लेकिन अदानी का स्टॉक क्यों नहीं खरीदा। इसलिए वो लोग, बहुत सारे लोग मतलब ऐसा फील हो रहा था कि ये मौका हमारे हाथ से चला गया करके ऐसा लग रहा था। अब वही लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं कि दोबारा ये मौका हमारे पास आ गया। समझने की कोशिश करो, अदानी का सारे स्टॉक्स ने 10 20 30 40 गुना मतलब बहुत बड़े बड़े रिटर्न निकाल के दिए हैं। इस वजह से ये सारे स्टॉक्स जो है काफ़ी बड़ा रिटर्न भी निकाल के दे रहे हैं और इन्वेस्टर्स को एक बहुत बड़ा क्या बोल रहे हैं, एक अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं। अब तो म्यूचुअल फंड वाले, म्यूचुअल फंड किसका पैसा लगाया जाता है? देखो एलआईसी एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर है, उनके पास रिसर्च टीम होती है पूरी तरीके से। म्यूचुअल फंड में अगर आप देखोगे तो ये एक आम जनता का पैसा लगाया जाता है, जो बहुत जिनको स्टॉक मार्केट में समझो कि कुछ ज़्यादातर नहीं आता, थोड़ा बहुत आता है, तो वो लोग अपने पैसे तीसरे इंसान को देते हैं या दूसरे इंसान को कि भाई आप मेरा पैसा स्टॉक मार्केट में लगाओ, थोड़ा तुम रखना थोड़ा मैं रखूँगा करके, सोच लो। तो इस बेसिस पे आप म्यूचुअल फंड वाले अदानी के स्टॉक्स में पैसा लगा रहे हैं। मैंने तो आपको लेबल्स भी बताए हैं, कुछ लेबल्स मतलब दो चार दिन से मैं आपको बोल रहा हूँ, केवल दस दिन और, केवल दस दिन गिन के दस दिन और, दस दिन के अंदर अदानी के सारे स्टॉक्स में बायर और सेलर्स दोनों अवेलेबल देखने को मिलेंगे। और फिर वहाँ पर देखिएगा कि लोगों का इंटरेस्ट दोबारा आएगा और उसके बाद फिर देखिएगा कुछ स्टॉक तो ऐसे हैं जिनके मतलब लेबल बन चुके हैं कि इस लेवल पे ये आते ही खरीद लेना करके। तो मैं आपको बोलूँगा कि आप लोग मतलब एक दूसरे से झगड़ा करना बंद और आपको ढूंढना चाहिए कुछ अच्छी चीज़ें, कुछ अच्छे लेवल ढूंढना चाहिए आपको, ताकि ये जो मौका आया है कहीं ये भी ना हाथ से निकल जाए। आप देखिए खबर किस तरीके से छापी जा रही है, देखिए छापी किस तरीके से जा रही है। ये लोग क्या होता है ना, अदानी को फ़ायदा हो या मतलब ना हो वो बात की बात है, लेकिन लोगों को करोड़ों का बेनिफिट हो रहा है, याद रखिएगा लोगों को करोड़ों का बेनिफिट हो रहा है और बहुत सारे लोग काफ़ी अच्छा पैसा बना रहे हैं, वो भी केवल उल्टा फुल्टा बोल के। समझने की कोशिश कीजिए। अदानी ग्रुप को अब यहाँ पर बताया जरा, कंपनी ने धमाकेदार वापस से किया है, खत्म हुआ हिंडनबर्ग का कहर। समझने की कोशिश कीजिए। देखिए क्या होता है ना कि दुनिया में, हमारे इंडिया की बात कर लेते हैं, दुनिया के छोड़िए, इंडिया में बहुत सारे मतलब कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ होता रहता है डेली पर डे के हिसाब से। बोला जाता है, रिपोर्ट के हिसाब से बोला जाता है कि 24 घंटे के अंदर 24 बच्चे केवल सुसाइड कर लेते हैं। छोटे छोटे बच्चे, वो, वो, वो बच्चे जो केवल स्कूल जाते हैं, कॉलेज नहीं जाते हैं, केवल प्रेशर के कारण। ये एक छोटा सा डेटा मैं आपको बता रहा हूँ, दुनिया में हर चीज़ का एक एक डेटा है, समझ रहे हो ना। तो ये एक डेटा है, क्या उनके बारे में डेली डिस्कस किया जाता है? नहीं किया जाता। बहुत सारे और भी गलत होते रहते हैं, उनके बारे में डिस्कस किया जाता है? नहीं किया जाता है, ठीक है। अभी मैं आपको बोल दूंगा कि रमेश को आप जानते हो तो बोलूँगा भाई कौन सा रमेश, लेकिन अदानी ही बोलूँगा तो लोग समझ जाएंगे हाँ। तो कुछ ऐसे पॉपुलर चीज़ होते हैं ना जिसको पकड़ लेते हैं वो लोग, और उसको पकड़ के उसके ऊपर अगर कुछ बोलना होता है ना तो लोग देखते हैं।
याद रखिएगा, लोग देखते हैं उनके बारे में। तो ये चीज़ें होती है, पॉपुलर चीज़ों को पकड़ोगे ना तो आप कुछ भी बना दो, कुछ भी रिपोर्ट बना दो, वेबसाइट में डाल दो, कहीं पर भी डेटा में डाल दो तो लोग देखेंगे। तो ये एक डेटा हो जाता है उनके पास रिपीटेड बोलने के लिए। अभी यूक्रेन में रशिया में वार हुआ था, बहुत सारे न्यूज़ चैनल वालों ने इंडिया में देखोगे तो चौबीस घंटे वो लोग लाइव थे, चौबीस घंटे लाइव थे, खाना पीना छोड़ के। लग रहा था ऐसे जैसे इंडिया से ही वार हो रहा था। क्यों चौबीस घंटे क्यों वो लोग लाइव है भाई? इस वजह से, ताकि जो भी डेटा हो रहा है वो लोगों को इन्फॉर्म करते जाए, करते जाए। बहुत सारे तो ऐसे भी आ चुके थे कि यूक्रेन खत्म हो गया, कभी रशिया खत्म हो गया, कभी अमेरिका नहीं छोड़ेगा अब रशिया को, इस तरीके से खबर आ रही थी। लेकिन हुआ क्या, नॉर्मल, सारी चीज़ नॉर्मल है। तो ये क्या होता है, एक मतलब लहर होता है जो चलता है, और कोई छोटी मोटी चीज़ें होती रहेगी तो वो लोग नहीं बताएंगे आपको। इनके पास सारे रिसोर्सेज अभी भी है, सारे रिसोर्सेस हैं, टेक्नोलॉजी हैं, सारे इनके पास जो मतलब डेटा वगैरह बोला जाता है, ये सारी चीज़ें इनके पास हैं। ये कभी भी मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मतलब एक बाउंस बैक ले सकते हैं, हो सकता है दो साल ढाई साल का टाइम लग जाए, लेकिन ये अपने प्राइस जिस प्राइस से आए हैं उस प्राइस पे आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि ढाई साल के अंदर, तीन साल के अंदर ये आ जाएंगे और उसके बाद फिर एक बड़े लेवल में भी जाएंगे। और अदानी ने बोला है, यहाँ पर अदानी ने बोला है कि मतलब ये काफ़ी बड़ा जो है फ़ंड मतलब ला कर ये सारे जो डेट है उसको ख़त्म करने वाले हैं और धीरे धीरे ख़त्म भी कर रहे हैं। पहले जो लोन है और सारे जो प्लेज शेयर है उनको भी छुड़ाया जाएगा। सोचो इतनी अच्छी अच्छी खबर आ रही है, वो भी ऑफिशियली तौर पे। जो खबर ऑफिशियली तौर पे नहीं आ रही है हम उस पर भरोसा कर रहे हैं रिपोर्ट में, लेकिन जो खबर ऑफिशियली तौर पे आ रही है हम उस पर भरोसा नहीं कर रहे हैं। प्रॉब्लम ये होता है जब हमारे हाथ से निकल जाता है तो फिर हमें अच्छा नहीं लगता कि हम काश हमने ध्यान दिया होता। एक चीज़ आप दोनों हाथों पर नोट कर लीजिएगा, दोनों हाथों पर लिख लीजिएगा, मार्च ख़त्म होते होते, मार्च के एंड में जैसे एक्सपायरी होता है ना, मार्च के अंत तक सभी लोगों के मुंह में ना एक मतलब शहद टपकना लगेगा अदानी के लिए, क्योंकि वहाँ पर कुछ बचेगा नहीं बोलने के लिए। अब केवल जो है ना कि केवल अच्छी खबर ही आने वाली है, तो सब लोग मीठा बोलना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अगर स्टॉक प्रॉफिट दे रहा है, समझिएगा, अगर सारे स्टॉक का प्राइस ऊपर जा रहा है और कुछ लोग गलत बोलेंगे तो लोग उन्हीं को गलत बोलेंगे, वो बोलेंगे बस स्टॉक का प्राइस तो ऊपर जा रहा है। तो ये क्या होता है ना कि लोग इस तरीके से जज करते हैं, किसी ने गलत बोला स्टॉक का प्राइस नीचे जा रहा है तो हाँ भाई उसने सही बोला करके। तो इसी तरीके से मार्च के अंत तक अगर आप देखिएगा ना तो सभी लोग केवल अच्छी अच्छी बातें बोलना स्टार्ट करेंगे। जितने भी आर्टिकल्स या रिपोर्ट वगैरह छपते हैं ना या किसी तरीके से न्यूज़ वगैरह, वो सब पॉजिटिव आएंगे, वो फेवर में आएंगे, अदानी के फेवर में, कोई अगेंस्ट में नहीं आएगा। तो अब टाइम स्टार्ट हो गया है, समझ रहे हो ना, बाजी पलटने वाली है, चीज़ों को समझा करो, बाकी आपकी मर्जी है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री रहेगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री रहेगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं। और वही लोग आपको ये अच्छी अच्छी बातें बोलना स्टार्ट करेंगे जो लोग पहले ख़राब ख़राब बोल रहे थे, अदानी ये वो ऐसा वैसा, वही लोग, क्योंकि मैंने बोला ना एक पॉपुलर मुद्दे को उठाने से लोग देखते हैं, दुनिया सुनती है। और कोई रमेश तमेश घर के आजू बाजू वाले किसी को उठा दो को, कोई नहीं देखता है, मैं तो इसको जानता ही नहीं हूँ, मैं तो इसको देखा ही नहीं हूँ, बात ये होती है।